असलाम लेकुम स्टूडेंट्स, I hope you are all fine and enjoying good health and I also hope that you are doing your work very well. So students, हमने अपने previous lecture में series circuit and parallel circuit को discuss किया था, उसमें हमने क्या discuss किया था? कि हर series circuit में एक light bulb होता है, current flow करता है, में switches होते हैं, कुछ, सारा कुछ हमने इसमें discuss किया था. तुर्ण आपको circuit है, उसमें वो light bulb होता है, हम कैसे judge कर सकते हैं उस light के size को, उस current के size को कैसे judge कर सकते हैं? आज हम ये पढ़ेंगे कि हम लोग current को कैसे measure कर सकते हैं, उसके लिए कौन सी device, कौन सा instrument यूज होता है, क्यूंकि हर चीज के measure करने के लिए कोई न कोई instrument, कोई न कोई device यूज होता है. Sometimes students, आप लोगे घरों में अगर जब light इस तरह अचानक बंद हो जाए, light off हो जाए, तो जब light आती है, तो थोड़ा सा load जो है, current जो है, वो आपको कम महसूस होता है. बाज उकात इस तरह होता है, कि light का current जो है, वो कम आ रहा होता है, जिसकी वज़ा से light bulb जो है, वो dim light प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, ऐसा होता है न, तो ऐसे हम लोग judge कर लेते हैं, कि अब light का current जो है, वो कम है, और अगर जब light फुली bright हो, तब हमें पता चलता है, कि light का current फुल आ रहा है लेकिन ये साइंटिस्ट की नजर में ये तरीका जो है करन्ट को मेर करने को वो उनको कुछ पसंद नहीं आया लेकिन फिर उन्होंने अपना इंस्ट्रुमेंट जो है वो उसको उसका नजरिया पेश किया इंस्ट्रुमेंट को देखा कि इस हम लोग मैयर कर सकते हैं current को तो वह कहुंसा instrument था? Ammeter था. Ammeter is an instrument that is used to measure the current. Current को measure करने के लिए कौन सा instrument यूज वा? Ammeter. Ammeter यूज हुआ current को measure करने के लिए कि एक circuit में कितना current flow हो रहा है. The size of the current show us how much charge flow through the circuit कि current का size हमें क्या बताता है? कि कितना charge flow हो रहा है? circuit में से in one second एक वक्त में एक second में एक second में कितना charge flow हो रहा है the unit of charge is column charge का unit क्या है column किस से represent किया जा सकते है capital C से इसको represent किया गया है उसके बाद student the current is measured in units current को किस्में measure क्या जा जाता है units में measure किया जाता है current को कैसे किया दाओ हुग और इंपियर्ज उस यूनिट को क्या कहते हैं ऐम पेर्स को प्रसेंट किरेंगे हम लोग Capital A से तो जो हमाराrogen Meter है and meter is a measuring device students used to mikir the electric current electric current को मेर कंझने के लिए use होता है इनन तरह कि अुक Son idea it is always connected in series it is always connected in series with a device to my mother current इसे वोग्रीज केँ ож हमेश्य इसमें circuit के साथ connect रहता है current को मेशर्म करने के दिए you के अलावा भी एक device है जो current को मयर करने के लिए use होती है वो है multimeter multimeter जो है वो भी current को मयर करने के लिए use होती है multimeter जैसे नाम से ही जायर हो रहा है multimeter तो ये multi काम ही करती होगी मतलब इसमें ज्यादा efficiency होगी वो ज्यादा काम जो है वो कर रही होती device जो है यह ज्यादा काम कर रही होगी multimeter can measure voltage वो voltage को भी measure करती है current को भी measure करती है and resistance देखे students तीन चीज़े आ गई multimeter में a meter तो सिरफ current electric current को measure कर रहा था multimeter जैसे आपको नाम से ही पता चल रहा है multimeter वो voltage को भी measure करता है current को भी measure करता है and resistance को भी measure करता है it is also called warm v o m warm v से वाल्ट o से ओहम और m से milli ammeter यानि कि वो इसको कैसे represent करते है warm से भी इसको represent किया दाता है इसको warm भी कहा जाता है v से वाल्ट o से ओहम और millimeter ठीक है milli ammeter sorry ठीक है ये वाल्ट ओहम और milli ammeter ठीक है students वो आपको समझ आई कि कैसे current चो हे वो measure होता है circuit में उसके लिए कौन सा instrument और device यूज़ होता है emmeter भी use होता है multimeter multimeter तीन काम करता है तीन चीज़ों को measure करता है जबके emmeter सिर्फ electric current को measure करता है ठीक है आपने अच्छे से अपना इस सीज़ का concept clear कर लेना है ओके students अल्ला हाफिस